कौन कहता है भ्रष्टाचार करने की जरूरत होती है? भाइयों बहनों, मेरा मंत्र है, न खाता हूं न खाने दूंगा।
जी हाँ, इन्हीं लाइनों की बदौलत मोदी केंद्र पर काबिज हुए और yogiadityanath ने यूपी की सत्ता हासिल की। मोदी सरकार की यूएसपी है, न खाएंगे न खाने देंगे, और वहीं योगी जी जीरो टॉलरेंस की नीति पर काम कर रहे हैं। अपने खास प्रोग्राम herapheri के जरिए लगातार हम आपको आगरा में हुए इस गोरख धंधे, इस घोटाले के बारे में उजागर करते आ रहे हैं। दर्शकों, ये कोई लाख या करोड़ों का घोटाला नहीं, बल्कि ये सैकड़ों करोड़ का घोटाला है। इस भ्रष्टाचार और गोरख धंधे से जुड़े बड़े-बड़े नाम सामने आ रहे हैं और लगातार हैशटैग भारत इसकी पड़ताल करने में लगा है। आज भी खुलेंगे कुछ ऐसे राज जिनका जवाब नहीं दे पाया कोई। आज भी आएगा आपके सामने अब तक का सबसे बड़ा सच। थोड़ा सा पीछे चलते हैं और आपको बताते हैं कि आखिर क्या था पूरा मामला। जैसा हमने आपको पहले भी बताया था कि यह मामला जुड़ा है जरमाया से। जी हाँ, वही जरमाया जो चलाता था सेंट जॉर्ज स्कूल यूनिट 1 और यूनिट 2, और ये स्कूल संचालित होता है सेंट जॉर्जेस डायोसिस सोसाइटी के द्वारा। और ये है जरमाया, वही जरमाया जिसने किया है एक बड़ा घोटाला और जिस पर है उन लोगों का हाथ जिनके बारे में सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। लगातार हैशटैग भारत की टीम इस गोरख धंधे की परत दर परत खोलने में लगी है कि कैसे एक 70 साल से अधिक उम्र का प्रिंसिपल लगातार प्रिंसिपल बना बैठा रहा, कैसे 1949 में बनी सोसाइटी को 1982 में बनी सोसाइटी में मर्ज कर दिया गया और कैसे हुआ सैकड़ों करोड़ का खेल। और इस एक सच की खोज के लिए हम फिर पहुंचे आगरा और हमारे हाथ लगा ये लेटर। दोस्तों, इस लेटर को जरा ध्यान से देखिए। ये लेटर भेजा गया है डिप्टी रजिस्ट्रार फर्म से, जो कि आगरा की है, और ये लेटर भेजा गया है जिलाधिकारी आगरा को। डिप्टी रजिस्ट्रार द्वारा जरमाया और इस संस्था से जुड़ी प्राप्त शिकायतों पर जांच की गई और ये जांच रिपोर्ट है। इस लेटर को ध्यान से देखिए, इसमें साफ लिखा गया है कि ये सोसाइटी के बारे में जहां भ्रष्टाचार और वित्तीय अनियमितताओं के संबंध में शिकायत मिली थी, उसमें जांच की गई थी और इस जांच में जरमाया दोषी पाया गया। इसमें साफ लिखा है कि विद्यालय के पदाधिकारियों द्वारा जानबूझकर टालम-टोल की जा रही है और पदाधिकारी गंभीर रूप से वित्तीय अनियमितताओं में लिप्त हैं। इतना ही नहीं, डिप्टी रजिस्ट्रार ने डीएम से आग्रह किया कि जांच को आगे बढ़ाएं और आयकर विभाग और एनफोर्समेंट डायरेक्शन यानी कि ईडी को जांच सौंपी जाए। इतना ही नहीं, डिप्टी रजिस्ट्रार ने डीएम से आग्रह किया कि जांच को आगे बढ़ाएं और आयकर विभाग और ईडी को जांच सौंपी जाए। वो ही ईडी जो इस समय बड़े-बड़े भ्रष्टाचारियों को जेल की सलाखों के पीछे भेज रही है, चाहे वो नेता हो या अभिनेता, किसी को नहीं छोड़ रही है। डिप्टी रजिस्ट्रार ने ईमानदारी पूर्वक जांच की और जांच में इस गोरख धंधे का खुलासा हुआ।
डिप्टी रजिस्ट्रार ने ये रिपोर्ट डीएम को भेज दी और अब मौका था डीएम की कार्रवाई का। ये मामला 2019 का है और इसी के साथ हैशटैग भारत और जनता के यहाँ कई सवाल खड़े हो रहे हैं। पहला सवाल कि आखिर जब डिप्टी रजिस्ट्रार ने जांच में सत्य की खोज कर ली, उसके बाद भी कार्रवाई क्यों नहीं हुई? ईडी को पत्र क्यों नहीं भेजा गया? सबसे बड़ा सवाल 2019 में इस जांच को, इस पत्र को किसने दबाया और किसके कहने पर, किसकी थी शय? इतने गंभीर प्रकरण के बावजूद भी आखिर क्यों ईडी या फिर इनकम टैक्स को इसका संज्ञान नहीं दिया गया? क्यों नहीं जांच शुरू हुई? आखिर बच्चों की फीस का ये बंदरबाट कब तक चलता रहेगा? कब ईडी करेगी जांच? बड़ा सवाल। इसी विषय पर हमारे कई सवाल थे और जवाब हमें डीएम आगरा ही दे सकते थे। हमारी टीम पहुंची आगरा और हमने मिलाया डीएम के सीयूजी नंबर पर कॉल। फोन कॉल बार बार सहायक उठा रहे थे। हमने उन्हें मामले की गंभीरता से रूबरू कराया। हमने उन्हें मामले की गंभीरता से बार बार बताया और डीएम साहब से बात करने का अनुरोध किया, लेकिन लगातार वो मामले को टालते रहे। डीएम साहब बिजी हैं, यही कहते रहे और उन्होंने हमारी जिलाधिकारी से कोई बात नहीं करवाई। बेशक हमारी डीएम साहब से बात नहीं हो पाई हो, लेकिन इस herapheri का काला सच हम आपके सामने लाते रहेंगे और जनता तक सच्चाई पहुंचाते रहेंगे। मिशनरीज स्कूल में चल रहा फीस का ये बंदरबाट कब तक चलता रहेगा? आखिर कब तक ये गोरख धंधा यूं ही चलता रहेगा? इस सवाल के जवाब के साथ हम आपसे दोबारा मिलेंगे। बने रहिएगा हमारे साथ। Bureau report, hashtag Bharat.